तो दोस्तों आज के South Africa T twenty league का मैच जो कि खेला जाएगा यहाँ पर जेएसके यानी कि Joburg Super Kings और दूसरी टीम यहाँ पर होगी सनराइजर्स ईस्टर्न केप की। और जब दोनों टीमें आज के इस मैच पर the Wanderers cricket stadium Johannesburg के मैदान पर भिड़ेंगी तो क्या कंडीशंस बनती हुई दिखाई पड़ रही है उसको तो डिटेल पिच रिपोर्ट में देखेंगे इस वीडियो के दौरान। और उसी पिच रिपोर्ट के बेसिस पर जो प्लेयर्स हमारे पास अवेलेबल हैं दोनों टीमों की तरफ से फॉर सिलेक्शन किसी भी फैंटेसी ऐप पर, वहां पर हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो किसी इनिंग के बेसिस पर, कि पहली इनिंग की बैटिंग बॉलिंग है या सेकंड इनिंग की बैटिंग बॉलिंग है, तो यूटिलिटी बेस पर हमारी टीम में वो आ जाएंगे और हमको सिंगल हैंडेड विनिंग भी कराएंगे। तो उसके बारे में क्या प्रेडिक्शन हमारा होगा ऐसे प्लेयर जिनके लोगों ने अपनी टीम में टीम में पिक बिल्कुल किया नहीं है। तो पिच रिपोर्ट और प्लेयर की यूटिलिटी और उसके साथ साथ उसकी इंपॉर्टेंस कितनी रहेगी as a bowler, as a batter, batting order के हिसाब से, और बॉलर की कितने ओवर बॉल करेगा और वो डेथ ओवर पावर प्ले में कहां पर करेगा और उसको कहां से सपोर्ट मिल सकता है पिच रिपोर्ट के बेसिस पर। और उसके बाद वो सारे स्टैट जो आपको जरूरी तौर पर मिलने चाहिए किसी भी टीम को बनाने के लिए, और उसमें भी खास करके वो चीज़ जिसमें इनिंग वाइज एनालिसिस इंक्लूडेड है, जहां पर आपको ये पता चल पाएगा कि पूरे टी ट्वेंटी करियर के दौरान दोनों ही टीमों के प्लेयर पहली इनिंग की बैटिंग बॉलिंग में या सेकंड इनिंग की बैटिंग या बॉलिंग में किस तरीके का योगदान देते हैं। फिलहाल तो ये जो मैच है खेला जाएगा the Wanderers stadium Johannesburg के मैदान पर, जहां की पिच रिपोर्ट के बारे में अगर आपको मैं बताऊं तो एक अच्छा खासा स्पोर्टिंग विकेट है, जहां पर पेस और बाउंस तो आपको मिलेगा ही, जैसा कि साउथ अफ्रीकन विकेट्स पर आपको मिलता है। इनिशियल मूवमेंट यहां पर आपको देखने को मिल सकती है, तो इनिशियल मूवमेंट का ही फायदा उठाने के लिए कोई भी टीम यहां पर टॉस जीतने के बाद ज्यादातर फील्डिंग ही प्रेफर करती है। लेकिन अभी तक के जो मैचेस यहां पर हुए हैं अगर हम उसके बारे में जानने की कोशिश करें अपने पिच रिपोर्ट के अंदर, तो यहां पर तो आपको यह पता चल पाएगा कि जो अभी तक के चार मैचेस यहां पर हुए हैं वहां पर कंडीशन बनी कैसी है। लेकिन आपको मेरे टेलीग्राम के चैनल पर फाइनली पता चल पाएगा कि क्या एक्चुअल यही कंडीशन रहने वाली है या कुछ चेंज भी हो सकता है। तो पिच रिपोर्ट को अभी अगर हम देखें कि क्या हुआ है अभी तक इस ग्राउंड के ऊपर जो चार मैचेस खेले गए हैं, तो सबसे पहले तो जो पहला मैच यहां पर खेला गया था, एक तो आपको यह भी बता दूं कि रात को नौ बजे तो भारत के समय के हिसाब से मैच स्टार्ट होगा, लेकिन लोकल टाइम जहां पर यह मैच है वहां पर शाम को साढ़े पांच बजे से स्टार्ट होगा, यानी कि एक day night T twenty match के रूप में यह खेला जाएगा। और अभी तक के जो चारों मैचेस यहाँ पर खेले गए उसमें से पहला मैच, तीसरा मैच और लास्ट वाला जो चौथा मैच यहाँ पर हुआ था, ये तीनों मैचेस भी यहाँ पर सेम टाइमिंग पर खेले गए थे, जबकि केवल एक ऐसा मैच जो कि दूसरा मैच था इस ग्राउंड पर इस टूर्नामेंट का, वो यहाँ पर दोपहर का यानी कि दिन का मैच खेला गया था। और अगर हम इन चारों मैचेस की बात कर लें बेसिकली, हालांकि ये जो India साउथ अफ्रीका का मैच है दिसंबर 2023 में हुआ था, जो India की टीम गई थी साउथ अफ्रीका दौरे पर, इस टूर्नामेंट में तो यहाँ पर तीन ही मैचेस हुए हैं। तो इंडियन टीम जब वहां पर बैटिंग करनी होती तो दो सौ एक रन पर सात विकेटें उन्होंने गंवाई थी, जहां पर इनिशियल मूवमेंट था, आपको अगर याद हो तो लिजार्ड विलियम्स ने भी वहां पर विकेटें ली थी। लेकिन उसके बाद स्पिनर्स के दम पर साउथ अफ्रीकन टीम को वहां पर साउथ अफ्रीकन टीम को केवल पंचानवे के स्कोर पर इंडियन टीम ने आउट किया था। लेकिन वो विकेट थोड़ी सी डिफरेंट थी, क्योंकि विकेट काफी स्लोअर वन थी और साथ ही साथ सेकंड इनिंग में इतना ब्रेक कर गई थी विकेट कि स्पिनर्स के आगे बैटिंग करना मुश्किल हो गया था। और यहाँ पर भी देखें तो पावर प्ले में बासठ पर दो विकेटें गिर गई थी, पावर प्ले में बयालीस पर तीन विकेटें गिर गई थी सेकंड इनिंग में भी, यानी कि जो इनिशियल मूवमेंट की एक बात होती है वो तो यहाँ पर मौजूद था, जिससे बैटर्स को दिक्कत हुई, वो यहाँ से आपको पता चला। लेकिन एक्चुअल में जब हम इस टूर्नामेंट के अंदर घुसते हैं तो जो पहला मैच यहाँ पर हुआ था, हालांकि वो दिन का मैच था, यहाँ पर पावर प्ले में तिहत्तर रन बन गए थे, विकेट गिरा नहीं, और सेकेंड इनिंग के पावर प्ले में सैंतालीस पर चार विकेटें गिर गई। और वहां पर हालांकि एक टीम जो थी सेकेंड इनिंग में बैटिंग करने वाली जोबर्ग सुपर किंग की टीम थी, जिनकी तरफ से चाहे इनके कप्तान हो फाफ डुप्लेसिस हो, रीजा हेंड्रिक्स हो, या जो भी इनके बाकी के बैटर्स हैं, लीस डुप्लॉय को छोड़ करके बुरी तरह से आउट ऑफ फॉर्म वो चल भी रहे थे। और वही एक कारण था कि ये टीम 145 के स्कोर पर ऑल आउट हो गई, वरना विकेट ऐसा बिल्कुल नहीं था। तो हम आगे आते हैं, थोड़ा देखते हैं कि आगे के मैचेस में क्या हुआ, क्योंकि यहाँ पर अगर आप दोनों देखें तो यहाँ तो विकेट बिल्कुल अलग था। यहाँ पर अगर हम बात करें तो अपोजिशन जो टीम थी जेएसके की वो काफी कमजोर थी एज ए बैटिंग यूनिट, इस वजह से रन्स उतने सेकेंड इनिंग में बने नहीं, जबकि विकेट काफी अच्छी बैटिंग के लिए वहां पर दिखाई पड़ रही थी। तीसरा जो मैच हुआ पार्ल रॉयल्स और एक बार फिर से जोबर्ग सुपर किंग की टीम, और आपको बता दूं कि जोबर्ग सुपर किंग की टीम का ये होम ग्राउंड है, तो इसी वजह से आपको वो टीम हमेशा दिखाई पड़ेगी हर मैच में। तो पार्ल रॉयल्स की टीम ने यहाँ पर एक सौ सड़सठ रन बनाए नौ विकेट पर, और पहली इनिंग में आठ विकेटें गई पेस को, एक स्पिन को, और यहाँ पर देखिए पावर प्ले में चौवालीस पर चार विकेटें गिर गई शुरुआती छह ओवर में, और जोबर्ग सुपर किंग की टीम ने इस स्कोर को आसानी से चेज कर लिया, तीन विकेटें स्पिनर को देख करके, और इनके भी उनतालीस पर दो विकेटें पावर प्ले के शुरुआती ओवर में गिर गए थे। लास्ट वाला जो मैच हुआ यहाँ पर जेएसके ने पहले बैटिंग की एक सौ अड़सठ पे तीन विकेटें गंवाई, उसके जवाब में पार्ल रॉयल्स की टीम ने उस स्कोर को चेस किया आसानी से, पांच विकेट से उस मैच को जीता। और दोनों ही इनिंग्स में अगर आप देखें तो रन्स तो पावर प्ले में कम बने ही, शुरुआती छह ओवर में विकेटें भी एक एक गिरी। तो एक जो कॉमन यहाँ से एक चीज निकल करके आ रही है इस पूरे मैचेस को देखते हुए, पिच रिपोर्ट को समझते हुए, ये कि जो इनिशियल मूवमेंट है वो डेफिनेटली यहाँ पर रियल है, वो आपको होते हुए दिखाई पड़ेगी दोनों ही इनिंग्स की शुरुआती छह ओवर्स के दौरान, खास करके पहली इनिंग में तो वहां पर टॉप ऑर्डर के बैटर्स के लिए खास करके जो फॉर्म में नहीं है थोड़ी मुश्किल हो सकती है। और अगर हम देखें तो ओवरऑल एक अच्छी बैटिंग विकेट उसके बाद जा करके हो जाती है, जहां पर सेकेंड इनिंग में खास करके चेज करना यहाँ पर आसान रहा है। हालांकि अगर आप पिछले ग्यारह मैचेस के रिकॉर्ड्स यहाँ पर उठाएं तो पहले बैटिंग करने वाली टीमों ने ज़्यादा मैचेस यहाँ पर जीते हैं, लेकिन इन चारों मैचेस में अगर आप देखें, स्पेशली इस टूर्नामेंट के तीन मैचेस को अगर आप देखें तो दो बार स्कोर चेंज हुआ है, एक बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है और ये तो India साउथ अफ्रीका वाले मैच में पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती ही थी। स्पिन को यहाँ पर बाईस विकेटें मिली हैं इन चारों मैच में, पेस को मिली है छब्बीस विकेटें, यानी कि कंट्रीब्यूशन काफी इक्वल सा है। पहली इनिंग में पेसर, सेकंड इनिंग में स्पिनर्स का डोमिनेशन यहाँ पर आता है। तो इस पिच रिपोर्ट के बेसिस पर एक बात तो क्लियर कट हमको इंडिकेशन मिल ही पा रही है कि टॉस बहुत इंपॉर्टेंट है और टॉस के साथ साथ जो पिच रिपोर्ट आएगा, लाइव पिच रिपोर्ट, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो आपको कहाँ मिलेगा, वो मिलेगा आपको मेरे इस टेलीग्राम के चैनल पर। और उस पिच रिपोर्ट के साथ साथ टॉस के बेसिस पर जो Final Team हमारी बनेगी वो भी आपको मैं अपने टेलीग्राम के चैनल पर दूंगा। तो इसको जाकर के ज्वाइन करिए। इस टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन करने का लिंक आपको मिलेगा मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ कमेंट है वहां पर, तो लिंक को क्लिक करिए, इस टेलीग्राम के चैनल पर पहुंचिए, नीचे ज्वाइन बटन है उसको क्लिक करके ज्वाइन हो जाइए। सारे टॉस के बाद के फर्दर अपडेट्स और स्मॉल लीग की Final Team तो मिलेगी ही। इस वीडियो के ऊपर एक हज़ार लाइक्स पूरे होते हैं तो छह ग्रैंड लीग की टीम भी आपको वहां पर मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। फिलहाल देखते हैं दोनों टीमें किस तरीके की हैं, क्या उनकी स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेसेस हैं। जैसे सबसे पहले जोबर सुपर किंग की टीम, इनकी टीम के पास जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वो थे फाफ डु प्लेसिस, खास करके फाफ डु प्लेसिस, क्योंकि बुरी तरह से आउट ऑफ फॉर्म थे। लेकिन अभी आपको आप जेएसके की टीम का जो पिछला मैच था, पिछले दो मैचेस थे जो बेसिकली, उसमें आप जाकर के देखें तो आपको मैंने वीडियो में आपको साफ साफ प्रेडिक्शन करके बताया था कि अब ये अच्छे फॉर्म में आने वाले हैं। सेकंड लास्ट मैच जो वो जो था वो बारिश में धुल गया था, पच्चीस रन वहां पर इन्होंने बना लिए थे, not out थे और हमारे उस टीम में भी ये वाइस कप्तान थे। उसके बाद जो लास्ट वाला मैच हुआ वो भी बारिश से प्रभावित मैच था, हालांकि चेस करते हुए उन्होंने ताबड़तोड़ पारी खेली, शायद बीस गेंद पर पचास रन बना दिए थे। वहां पर भी हमारे वीडियो की टीम में वाइस कप्तान थे। तो प्रेडिक्शन एकदम इक्वल गई। और बाकी लीस डुप्लाई को पिछले मैच में ओपन करा दिया गया था, हालांकि रीजा हेंड्रिक्स ही आएंगे ओपन करने। बाकी रीजा हेंड्रिक्स का फॉर्म थोड़ा सा ऊपर नीचे रहा है, इनकी कंसिस्टेंसी साफ वहां पर खराब देखने को मिली है। तो फाफ डु प्लेसिस और लीस डुप्लाई तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके बाद वेन मैटसन को भी खिलाएगा जिनकी बैटिंग तो आई नहीं। मोइन अली एक्सपेक्टेड है कि तीन से चार ओवर की बॉलिंग करके आपको देंगे। इसके बाद डोनवन फरेरा है, राइट हैंडेड बैटर है, विकेट कीपिंग भी करते हैं। बाकी डेविड वीजे एक से दो ओवर की बॉलिंग आप इनकी देख सकते हैं। बाकी काइल सिमंड्स जो कि एक left arm off spin bowler है, इनके तीन ओवर आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। बाकी लिजार्ड विलियम्स ये पूरे चार ओवर के बॉलर हैं, चार ही ओवर आपको नांद्रे बर्गर और चार ही ओवर की बॉलिंग आपको इमरान ताहिर, जिन्होंने पिछले वाले मैच में जो छोटा मैच हुआ था आठ ओवर का, उसमें भी ये दो विकेट निकाल करके गए थे। तो भाई इतना अनुभव इनके पास है, इस एज में भी ये बॉलर जिस तरीके से परफॉर्म करके दे रहा है वो काफ़ी आप कह सकते हैं कि कमेंडेबल है। बाकी इनके पास बेंच पर जो प्लेयर हैं, रमारियो सेफर्ड तो अब अनअवेलेबल है, अपनी नेशनल टीम को जाकर के ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन और साथ ही साथ गेराल्ड कोएट्जी भी अवेलेबल है नहीं। लेकिन जो बाकी प्लेयर्स इसमें से अगर मैं किसी के बारे में कहना चाहूँ स्पेसिफिकली तो एक तो है एरोन फेंगिसो, अगर ये प्लेइंग इलेवन के अंदर आते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, अपने टीम में भी आ सकते हैं। बाकी पावर प्ले में काइल सिमंड्स, लिजार्ड विलियम्स और नांद्रे बर्गर दिखाई पड़ेंगे, जिसमें से लिजार्ड और नांद्रे बर्गर के ही मोस्ट ऑफ द ओवर्स होंगे। डेथ ओवर के अंदर लिजार्ड विलियम्स, मोइन अली, इमरान ताहिर और नांद्रे बर्गर आपको बॉलिंग करते हुए देखने को मिल सकते हैं जोबर सुपर किंग की टीम की तरफ से। अब यहाँ पर दूसरी जो टीम है उसके बारे में अगर हम बात करें, यानी कि सनराइजर्स ईस्टर्न केप, जिसके कप्तान है अपने आइडन मार्करम, इनके तरफ से जॉर्डन हरमन ओपन करेंगे डेविड मलान के साथ। अब देखें तो डेविड मलान बहुत अच्छे फॉर्म में है नहीं, जॉर्डन हरमन ने इसी टूर्नामेंट के अंदर एक सेंचुरी लगा रखी है। लेकिन डेविड मलान के बारे में जो मेरे प्रेडिक्शन अभी शुरुआत में आपको बता दूं तो ये मेरे वाइस कप्तान भी रहने वाले हैं आज के इस मैच के, one of the best option आज के इस मैच में जो अपनी प्रेडिक्शन कहती है उसको आपको मैं आगे समझाऊंगा क्यों। बाकी टॉम अबेल अच्छे फॉर्म में है, एक और राइट हैंडर। उसके बाद आते हैं आंद्रे आइडन मार्करम, जो कि पिछले मैच में तो केवल एक ही ओवर करते हुए दिखाई पड़े थे। बाकी ट्रिस्टन स्टब्स हैं, ये भी अच्छे फॉर्म में है। पैट्रिक क्रूगर से एक ही ओवर कराया गया था, जबकि चार ओवर की बॉलिंग की थी मार्को एंसन ने, चार ओवर के थे लियम डॉसन ने, दो ओवर के थे साइमन हार्मर ने, चार चार ओवर की बॉलिंग की थी ओटनील बार्टमैन और डेनियल वराल, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में फिलहाल चल भी रहे हैं। और इसमें से डेनियल वराल और ओटनील बार्टमैन ने दो और एक ओवर किया था पावर प्ले के दौरान, मार्करम का भी एक ओवर था पावर प्ले में, दो ओवर आए थे मार्को एंसन के। डेथ ओवर्स के दौरान बर्गर क्रूगर का एक ओवर, बाकी मार्को एंसन का एक ओवर, ओटनील बार्टमैन के दो ओवर और डैनियल वराल के एक ओवर आया था। तो इस तरह से तो बॉलिंग हुई थी उस पिछले वाले मैच में। लेकिन इस टीम को अगर आप देखें तो आपके पास ऊपर से ही दो लेफ्ट हैंडर है, उसके बाद आपको दिखाई पड़ेंगे सारे के सारे राइट हैंडेड बैटर्स। तो इसको देखते हुए जो सामने की टीम से मैचअप बनेगा और साथ ही साथ इस टीम के पास बॉलिंग अटैक भी देखें तो लियम डॉसन के रूप में एक अच्छा लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर है, जो बैटिंग में ठीक ठाक कर लेते हैं, और साइमन हार्मर और आइडन मार्करम के रूप में दो बढ़िया या ठीक ठाक से आप कह सकते हैं कि ऑफ स्पिनर भी है। तो अगर आप सामने की टीम की तरफ वापस चलें तो इनके पास एक तो लीज डुप्लाई के रूप में एक लेफ्ट हैंडर है, बाकी मोइन अली हैं। तो जो नंबर बनते हैं सामने की टीम की तरफ से जो दो ऑफ स्पिनर हैं, चाहे वो साइमन हार्मर हो गए चाहे आइडन मार्करम हो गए, उनके तरफ से मैचअप तो बनेगा। और लियम डॉसन जो कि left arm off spin bowler है, उनके खिलाफ एक मैचअप जो बनता है वो रीजा हेंड्रिक्स का, वेन मैडसन का, इन दोनों को दिक्कत हो सकती है। तो वो बॉलर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे स्पेशली इन बॉलिंग सेकंड। और इस टीम की तरफ से बॉलिंग अटैक भी अगर आप देखें तो इनके पास जो मोइन अली हैं और साथ ही साथ वेन मैडसन तो हालांकि बॉलिंग करते नहीं रिसेंट टाइम में, मोइन अली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे खास करके इस बात को देखते हुए जो कि अभी आपको मैंने बताया कि सामने की टीम में दो लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो उनके पावर प्ले में बॉलिंग करने के चांसेस पूरे हो जाएंगे। इस वजह से भी वो काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपके लिए कप्तान है कप्तान के बन सकते हैं। बाकी आपके सामने स्टैट्स आ चुके हैं। स्टैट्स में सबसे पहले जोबर्ग सुपर किंग के प्लेयर्स का रिसेंट फॉर्म देखेंगे आप, और रिसेंट फॉर्म के साथ साथ आप देखेंगे इनका पूरा करियर, टी ट्वेंटी करियर पहली इनिंग में या सेकंड इनिंग में किस तरह से परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले इनिंग के हिसाब से एनालिसिस को समझ लेते हैं थोड़ा सा दो तीन प्लेयरों का सैंपल के रूप में, बाकी आप खुद भी देखिएगा। बाकी जैसे एग्जाम्पल के लिए कहूँ तो रीजा हेंड्रिक्स हालांकि फाफ डुप्लेसिस तो अच्छे फॉर्म में आ चुके हैं, पचास नाबाद पच्चीस नाबाद के दो बढ़िया पारियां। करियर इनका देखेंगे तो पहली इनिंग का बैटिंग एवरेज है चौंतीस, सेकंड इनिंग का इकतीस, तो दोनों इनिंग्स के लिए बेटर पिक है। लेकिन वहीं रीजा हेंड्रिक्स की बात करें तो थोड़ी सी कंसिस्टेंसी की साफ कमी दिखाई पड़ती है, केवल एक अच्छी इनिंग यहाँ पर और एक अड़तीस की आई है अभी इस टूर्नामेंट के अंदर। पहली इनिंग के लिए बेहतर ऑप्शन रहते हैं, उनतालीस का एवरेज है। सेकंड इनिंग का बैटिंग एवरेज देखेंगे तो उनतीस है, वो भी अच्छा है, लेकिन पहली इनिंग का मच बेटर है। उसी तरह से और चूंकि ये फॉर्म में है ही नहीं तो किस इनिंग में इनको पिक करना है इसको जज करने के लिए हम उसके ऊपर जाते हैं काफ़ी हद तक, और वो चीज़ हमको काफ़ी हेल्प भी करती है। उसी तरह से किसी बॉलर का भी देखने की कोशिश करें, जैसे काइल साइमंड्स हो गए जो कि left arm off spin bowler है, पहले मैच में विकेट नहीं ले पाए थे। इनका पूरा करियर देखें तो पहली इनिंग की बॉलिंग में इनको तेरह गेंदें लगती हैं, सेकंड इनिंग की बॉलिंग में बीस गेंदें लगती हैं एक विकेट निकालने में, तो पहली इनिंग के लिए एक बेटर पिक हो जाते हैं। उसी तरह से लिजार्ड विलियम्स एक ऐसे बॉलर है जिनको मैं कभी भी सेकंड इनिंग की बॉलिंग में पिक नहीं करता। उसका कारण क्या है, जो इन्होंने अभी तक की बॉलिंग की है, अभी तक के जो छह मैचेस इन्होंने पांच मैचेस पिछले जो इन्होंने खेले हैं तो उसमें अगर आप देखें तो दस विकेटें तो हैं ही, साथ ही साथ पहली इनिंग में इनको ग्यारह गेंदें लगती हैं, सेकंड इनिंग में अट्ठाईस गेंदें लग जाती हैं एक विकेट निकालने में। तो ये सारी चीज़ें बाकी बॉलर्स के बारे में भी आपके सामने वहाँ पर मेंशन की गई है। फॉर्म अगर आप देखें तो आपको मैं बता ही चुका हूँ लीज डुप्लाई और साथ ही साथ फाफ डुप्लेसिस और रीजा हेंड्रिक्स का। इसके बाद मखानिया है जिनको फिलहाल तो पिछले मैच में छः नवाद रहे थे, जो लास्ट मैच में इनको बैटिंग करने का मौका मिला था, पिछला मैच में बैटिंग आई नहीं थी। बाकी मोइन अली अभी बॉलिंग के हिसाब से देखो पिछले तीन मैच में दो ही विकेट हैं, लेकिन तेईस नाबाद और पच्चीस की दो पारियां हैं। लेकिन ऑलरेडी बता चुका हूँ सामने की टीम में लेफ्ट हैंडर्स को देखते हुए जो कि स्पिन उतनी अच्छी खेलते भी नहीं, उनके खिलाफ एक अच्छा मैचअप बनेगा। डोनोवन फरेरा को जब आखिरी बार बैटिंग मिली तो छप्पन की नाबाद पारी गई थी, रोमारियो शेफर्ड तो अब अवेलेबल है नहीं। इसके बाद लिजार्ड विलियम्स का आपको मैंने बता ही दिया। बाकी नांद्रे बर्गर भी लगातार विकेटें ले रहे हैं, पिछले पांच मैच में पांच विकेटें हैं। बाकी इमरान ताहिर, इन्होंने भी पिछले छोटे से मैच में ही दो विकेट लिया था, आठ ओवर की ही मैच हुआ था पूरा का पूरा। और बाकी नीचे जो प्लेयर्स हैं उनका भी रिसेंट फॉर्म वो आपके सामने है, जो कि आप देख सकते हैं जोबर्ग सुपर किंग के प्लेयर्स की तरफ से। इसके साथ हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट वो भी आपके सामने है, जिसमें अगर आप नंबर्स देखें तो टॉप के दोनों ही बैटर्स के काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं हेड टू हेड में भी और वेन्यू पर भी, तो इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं। और रीजा हेंड्रिक्स खास करके पहली इनिंग की बैटिंग में।
लीज डुप्लॉय के नंबर अच्छे उतने नहीं है हेड टू हेड में, लेकिन वेन्यू पर काफ़ी कमाल के आंकड़े हैं, 79 का एवरेज, तो तीनों ही बैटर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी मोइन अली का आपको मैंने मैचअप बताया ही है, हालांकि नंबर इनके केवल वेन्यू के हैं जो कि थोड़े से एवरेज हैं। डोनोवन फरेरा का आप देख सकते हैं, इसके बाद रोमारियो शेफर्ड तो है नहीं, लेकिन काइल सिमंड्स की इसी टीम के खिलाफ एक मैच पर 3 विकेट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे भी, स्पेशली इन बॉलिंग फर्स्ट। बाकी 4 मैच पर 6 विकेट हैं, वेन्यू पर भी नंबर्स अच्छे हैं, रिजार्ड विलियम्स के भी आंकड़े काफ़ी अच्छे हैं और उसी तरह से बाकी प्लेयर्स का भी खास करके आप देख सकते हैं इमरान ताहिर के इस मैदान पर 14 मैच में 15 विकेटें हैं। तो ये जोबर्ग सुपर किंग की टीम थी। बाकी अब हम बात करेंगे जो दूसरी टीम है, और दूसरी टीम का अगर आप देखें उनका सबसे पहले वही चीज़ कि रिसेंट फॉर्म और करियर का इनिंग के हिसाब से एनालिसिस। अब ये चीज़ तो आपको मैंने समझाई है अभी पिछली टीम की, तो इसको मैं दोबारा एक्सप्लेन नहीं करूंगा। जैसे एग्जांपल के लिए एक दो बता दूं तो जॉर्डन हरमन एक ऐसे खिलाड़ी जो पहली इनिंग में 44 के एवरेज से रन बनाते हैं पूरे करियर में टी ट्वेंटी के, और 21 का एवरेज है इनका सेकंड इनिंग का। उसी तरह से किसी बॉलर की भी अगर हम डिस्कस कर लें तो ओटनील बार्टमैन चाहे पहली इनिंग की बॉलिंग करे, सेकंड इनिंग की बॉलिंग करे, काफी बेस्ट ऑप्शन रहते हैं। 10 का ही केवल स्ट्राइक रेट है इनका। और विकेटें भी अगर आप देखें तो लगातार इन्होंने चटकाई है, पिछले 5 मैच से अगर आप इनके उठा लें तो 10 विकेटें हैं। और बाकी उसी तरह से बाकी प्लेयर्स का जो रिसेंट फॉर्म है, जिसमें आपको मैं बताई था कि डेविड मलान मेरे टीम के वाइस कप्तान होंगे, पहला ही मैच इनका अच्छा गया था, उसके बाद कुछ खास टच में दिखाई पड़े नहीं है। लास्ट मैच में जो इन्होंने 18 रन बनाए थे इसमें भी इनको गेंदें काफ़ी लग गई थी, लेकिन एक बार फिर से वही बात कि प्रेडिक्शन जो मेरा कहता है, कंडीशन जो यहाँ पर बनती हुई दिखाई पड़ रही है वो काफ़ी सूट करेगी, तो ये मेरी टीम में रहने रह सकते हैं। बाकी टॉम एबेल पिछले दोनों मैचेस काफ़ी अच्छे रहे हैं, आइडन मार्करम भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, स्टब्स तो लगातार शानदार परफॉर्मेंसेस दे ही रहे हैं। बाकी Marco Jansen as a bowler लगातार विकेटें ली हैं, पिछले 4 मैच में देखें तो एक ही विकेट लेस वाला मैच है, बाकी 6 विकेटें हैं। लियम डॉसन ने भी पिछले मैच में एक विकेट, उसके पहले वाले मैच में एक विकेट, यानी कि पिछले 4 मैच में 3 विकेटें हैं। इनकी एक जो एडवांटेज है इनकी बैटिंग। बाकी साइमन हार्मर ने केवल एक बार 4 विकेट लिया था, उसके बाद इनको विकेटें या तो पहले या तो बाद में मिली ही नहीं है। वोराल भी जबरदस्त फॉर्म में है। ओटनील बार्टमैन का आपको मैंने बता ही दिया था, और बाकी जो प्लेयर्स हैं उनका भी रिसेंट फॉर्म यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाकी हेड टू हेड और वेन्यू स्टेट्स हैं, इसको भी आप खुद से चाहें तो देखें। थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं तो नंबर्स थोड़े से आइडन मार्करम के आपको अच्छे दिखाई पड़ेंगे हेड टू हेड या वेन्यू में। और भी अगर आप, आप नीचे आते चले जाएं तो हेड टू हेड के नंबर तो किसी का भी आपको बेहतर देखने को नहीं मिलेगा। वेन्यू पर जरूर देखें तो वेन्यू पर अगर आप देखेंगे तो वहां पर आंकड़े थोड़े से लियम डॉसन चूंकि एक ही मैच खेले हैं तो थोड़ा सा बेटर दिखाई पड़ेगा। और किसी के भी नंबर ऐसे हैं नहीं कि जिसके बेसिस पर आप आपको टीम में उनको लेके जाएं हेड टू हेड या वेन्यू के स्टैट्स के बेसिस पर। तो ये जो टीम है सनराइजर्स ईस्टर्न केप की टीम, जो कि अवे गेम खेलने आ भी रही है, जिनके नंबर्स भी उतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन जो रिसेंट फॉर्म और इनिंग के हिसाब से एनालिसिस बताई है उसको काफ़ी ध्यान में आपको रखना है। और फिलहाल ये टीम बना करके आपको सेव करके रखनी है, जिसमें एक विकेट कीपर, 4 बैटर, 3 ऑलराउंडर और 3 बॉलर्स रहेंगे। कप्तान हमारे मार्करम रहेंगे, वाइस कप्तान रहेंगे डेविड मलान। आपके पास ऑप्शन फाफ डु प्लेसिस का भी काफ़ी अच्छा अवेलेबल है। रीजा हेंड्रिक्स के जहां पर आप रीस डुप्लॉय को भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये टीम बना के सेव करिए। Final Team टेलीग्राम पर दूंगा, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में दे ही रखा है, उसको जाकर के ज्वाइन करिए। वीडियो शुरू से अंत तक पूरा देखिए, सारे डाउट्स वैसे भी क्लियर हो जाएंगे। अब सीधा मिलेंगे आपको हम टेलीग्राम पर अपने Final Team के साथ, तब तक के लिए चलते हैं, नमस्कार।